फरवरी शुरू होते ही टैक्स सेविंग का सीजन भी शुरू हो गया है। हो सकता है कि आपकी कंपनी के एचआर की ओर से इन्वेस्टमेंट प्रूफ जमा करने का ईमेल आपको आ चुका हो। वैसे आयकर की धारा एटीसी के तहत डेढ़ लाख की छूट पाने के कई तरीके हैं, लेकिन PPF को सबसे आसान और बेहतर तरीका माना जाता है। दरअसल इस पर सात दशमलव एक परसेंट का मोटा ब्याज मिलता है, साथ ही लंबे समय के निवेश में कंपाउंडिंग का फायदा भी मिलता है। इसलिए भविष्य को सुरक्षित रखने के लिए PPF में निवेश को सबसे ज़्यादा सुरक्षित माना जाता है। मगर क्या होगा जब आपका PPF अकाउंट किसी कारण से बंद हो गया हो? ऐसे में मन में कई तरह के सवाल उठने लगते हैं। क्या हमारा निवेश सुरक्षित है? पैसा वापस मिलेगा या नहीं? अगर आपका भी PPF अकाउंट बंद हो गया है तो आपको क्या करना होगा? तो ये वीडियो ऐसे ही निवेशकर्ताओं के लिए है। सबसे पहले तो आप घबराए नहीं, आपका पैसा पूरी तरह से सुरक्षित है। अपना PPF अकाउंट दोबारा से चालू करने के लिए फॉलो करें जो स्टेप मैं आपको बताने वाली हूँ। तो क्यों बंद हो जाता है PPF अकाउंट? अगर आपका PPF अकाउंट बंद हो गया है तो सबसे पहले आपको ये जानने की ज़रूरत है कि आपका PPF अकाउंट किस कारण बंद हो गया है। ठीक वैसे ही जैसे डॉक्टर पहले मर्ज का पता लगाते हैं, उसके बाद ही इलाज करते हैं। अगर कोई निवेशकर्ता एक साल में अपने PPF अकाउंट में इस न्यूनतम सीमा के जितनी रकम जमा नहीं करता है तो उसका PPF अकाउंट इनऑपरेटिव हो जाता है। निवेश की ये न्यूनतम सीमा पाँच सौ रुपये है, यानी कि अगर आप एक साल में अपने PPF अकाउंट में पाँच सौ रुपये जमा नहीं करते हैं तो आपका PPF अकाउंट बंद हो जाता है। PPF अकाउंट की मैच्योरिटी की अवधि पंद्रह साल की होती है। मैच्योरिटी की अवधि खत्म होने पर ही अंशदाता को ब्याज सहित अपनी रकम दी जाती है। आपको बता दें कि ये ब्याज हर साल आपके बैलेंस में जुड़ता जाता है। सरकार समय समय पर ब्याज दरें तय करती हैं। आप मैच्योरिटी की तारीख से पहले बंद पड़े PPF अकाउंट को हमेशा के लिए बंद नहीं करा सकते हैं। हालांकि अगर कोई निवेशक अपने PPF अकाउंट को फिर से चालू कराना चाहता है तो मैच्योरिटी अवधि से पहले कभी भी ये काम वो करवा सकते हैं। ध्यान रहे कि मैच्योरिटी की तारीख PPF पासबुक में होती है। अब जान लेते हैं कि बंद पड़े PPF अकाउंट को कैसे चालू करें। तो PPF अकाउंट को चालू करने के लिए आपको उस पोस्ट ऑफिस या बैंक में जाना होगा। पोस्ट ऑफिस या बैंक में जाकर PPF अकाउंट दोबारा से चालू करने के लिए एक लिखित आपको एप्लीकेशन देना होगा। बंद PPF अकाउंट को मैच्योरिटी अवधि के दौरान दोबारा से शुरू कराया जा सकता है। इसके लिए पाँच सौ रुपये के साथ पचास रुपये की आपको शुल्क जो है सालाना देनी होगी। ये शुल्क प्रतिवर्ष के अनुसार होगा। तो इस तरह से अगर आपका PPF अकाउंट बंद हो गया तो आप इस प्रोसेस को कीजिए और आप अपना खाता दोबारा खुलवा सकते हैं।